integration by parts integration by parts देखें हम बात कर रहे थे कि integration by parts किस तरह से की जा सकती है जब आपके पास trigonometric function हो आपने देखा जिए apparently तो लगता जिस पर power from lab applicable होगा लेकिन जब हमने इसको by definition देखा तो वो applicable नहीं था हम उसको apply नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसके साथ इसके लिए dx के साथ जो inside function होता इसका derivative होना ज़रूरी है जो कि यहां पर नहीं था इसलिए हम इसको integrate नहीं कर पाए चलें इसका मतला हमने इसको mathematical technique supply करते वे solve करने की कोशिश की यहां पर x भी missing था जलें यहां पर x डाल देते है आप यहां पर देखें sin4fxdx हमने देखा जी अगर आप इसको integrate कर लें और इसको integrate कर लें तो आपके पास अगर उनकी values insert कर दें तो आपके पास इस function की integration आजेगी जब हमने इस function को solve किया इस function को solve किया तो हमारे पास कुछ values जो आई तो वो basically अगर आप यहां पर देखें चलें अगर आप यहां पर देखें जहां पर मैंने line लगाई यह तीक है वो value इस तरह से आई है वो value आपके पास यह 1 by 2 into x minus sin 2 x by 2 उसके पास जब मैंने lower second function है उसको integrate किया तीक है तो मेरे पास यह values आई ठीक है अब अगर मैंने को replace करता हूँ ठीक है replace करता हूँ given इस equation के अंदर that means वो क्या थी यह मेरे पास है मैं इसको दुबारा से यहां से copy करूँगा ठीक है यहां से मैंने इसको दुबारा से copy किया यहां पर देखें अगर मैंने इसको दुबारा से basically integrate करने जा रहे थे sin 4x को, sin square का square है basically जो power 4 बनती है dx is equal to sin square x किसके equal है sin square x किसके equal है sin square x की integration किसके equal है आपके सामने हमने यहाँ पे sin square x की integration है जिसको मैंने 1 minus cos 2x by 2 की form में करके किया तो मेरे पास आगी 1 by 2 x से basically बनती है 1 by 2 x minus sin 2 x by 4 1 by 2 x minus sin 2 x by 4 sin 2 x by 4 तो मैं लिखूंगा मैं 1 by 2 x या जाए कि 1 by 2 x चलें 1 by 2 x minus sin 2 x 2 x by 4 by 4 यह इसकी integration हागी ठीक है negative sign ठीक है अब जो लोर अमिन सेकिंड फूंक्शन था उसकी integration किसके एकुला है यह आपके समने मुझूद है ठीक है यह आपके समने मुझूद है वो किसके एकुला जी minus bracket में लिखेंगे sorry bracket में लिखेंगे इसको इसको इन लिखेंगे sin 4x होरी यहाँ अब अगें x missing है sin 4x dx अब देखें sin 4x इसको पहले में bracket से बाहर निकालूं तो मेरे पास इसकी form बनती है अब बनेगी sin 4x sin 4x dx is equal to 1 minus 2x minus sin 2x by 4 by 4 minus तेके negative sign है यह bracket है आपके close करें negative sign तो बन जाएगा minus 1 by 3 cosine x sine cube x or plus minus into plus again negative minus 1 by 3 integral sin sin 4x dx अब यह जो 1 by 3 इस तरफ आके plus हो जाएगा तो यह आजाएगा जीए फिर सॉलवोंगे sin 4x dx plus 1 by 3 integral sin sin 4x dx is equal to 1 by 2x minus sin 2x by 4 by 4 minus 1 by 3 cos x sin cube x 1 plus 1 by 4 यहनि अगर आप यहाँ से 1 integral sin sin 4x अगर आप common ले लें sin 4x dx इसको common ले लें तो bracket में आपके पास क्या बचेगा 1 plus 1 by 3 1 plus 1 by 3 so is equal to this thing दोबारा मैं इसको यहाँ पर कॉपी कर दूँ यहाँ यहाँ आजाएगी ठीक है इसको हम as it is यह बसिकली अभी हम सिर्फ इसको arrange कर रहे हैं basically हमारे पास integration जो इसको solve हो चुक हुए है अब इसको इसको just arrange कर रहे है 1 plus 1 by 3 अगर आप देखें denominators equal कर दे 3 by 3 तो इस बंजेगी 4 by 3 so 4 by 3 times integral sine sine 4 x dx sine 4 x dx is equal to again वही चीज ठीक है और उसके बाद आप के पास देखें 4 by 3 है इस सरफ जाके क्या हो जाएगा 3 by 4 तो integral sine of sine x to the power 4 I mean sine of x to the power 4 dx is equal to is equal to 4 by 3 है इतर आके क्या हो जाएगी 3 by 4 3 by 4 ठीक है और साथ इसको bracket में 1 by 2 x minus sine 2 x 2 x by 4 minus 1 by 3 cosine of x sine cube है अभी हम constant introduce नहीं कर रहे है वो जास पे constant introduce करा देंगे ठीक है so that makes sense कि अब अगर अगर आप इसको 3 by 4 को multiply का दें तो बन जाएगा 3 by 4 2s are 8 देखें से multiply 3 by 8 x इसके बाद minus 3 by 4 4s are 16 3 by 16 sine 2 x minus 3 3 से cancel out हो गा तो minus 1 by 4 cosine of x sine cube of x और plus plus some constant c plus constant c तो इस तरह से आपने देखा अगर आप इस given trigonometric function को integrate करेंगे तो वो किस method से किया जाएगा उसमें क्या-क्या mathematical techniques होंगी apparently जो कि हमें बड़ा असान लग रहा था कि दिशाय डिरेक्ट पर फार्मूला से हो जाए लेकिन technically वो गलत था इसलिए हम ने इसको proper जो mathematical techniques इनको apply करते वे इसको integrate किया झाल